नमस्कार, आप देख रहे हैं Spark Today News और मैं हूं आपके साथ सृष्टि बर्मन। तो चलिए आज की देश विदेश की खबरों पे कुछ नज़र डाल ली जाए। पीएम मोदी ने गुरु गोविंद सिंह के दो बेटों की शहादत की याद में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने का ऐलान किया था और आज वह मनाया भी जा रहा है। इसको लेके सिख समुदायों के बीच में खुशी की लहर है। यह आयोजन सरकार खुद आयोजित करा रही है। इसमें बहुत सारे कार्यक्रम हैं जो कि दिल्ली के प्रगति मैदान में किए जा रहे हैं। इसमें प्रधानमंत्री भी शामिल हुए हैं। तो दर्शक मित्रों, 2023 की शुरुआत में आपने एक नाम बहुत ज़्यादा सुना होगा जो कि रेसलिंग दुनिया से रिलेटेड थे, बृजभूषण शरण सिंह, जिन्होंने हाल ही में इस्तीफ़ा दे दिया है और ऐसा बताया जा रहा है कि जो अभी के अध्यक्ष बने हैं वे उनके करीबी है, जो कि है संजय सिंह। तो अभी इस पे भी गुस्सा जताया जा रहा है। रेसलिंग के बड़े-बड़े नाम जो कि हैं साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट, जिन्होंने यौन उत्पीड़न के मामले में बहुत सारे आरोप लगाए थे बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर, उनका गुस्सा अभी भी नहीं थमा है। साक्षी मलिक ने तो यह भी बताया था कि जब संजय सिंह बन गए, वो उनके करीबी हैं, तब भी इसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा, अभी भी वैसी गलत चीज़ें ही चलेंगी। उन्होंने तो Media के सामने रोते हुए यह कह दिया था कि अब वह रेसलिंग क्विट कर देंगी। हालांकि अभी एक स्टेटमेंट आया बृजभूषण शरण, शरण सिंह के द्वारा कि अब रेसलिंग की दुनिया से उनका कोई लेना देना नहीं है, उन्होंने 12 साल काफ़ी काम किया है और अब वह इस्तीफ़ा भी दे चुके हैं और संजय सिंह उनके कोई करीबी भी नहीं लगते, यह गलत इल्ज़ाम लगाया जा रहा है उन पे। तो दर्शक मित्रों, क्या अभी भी हालात बदल जाएंगे और क्या बृजभूषण शरण सिंह पहली बार कुछ सच बोल रहे हैं? कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिका अर्जुन खड़गे 2024 के चुनाव के लिए बहुत तैयारी कर रहे हैं और यह चर्चा का विषय भी चल रहा है। अभी वो कल ही आंध्र प्रदेश की पार्टी के साथ बैठक करेंगे, जिसमें पार्टी के नेता राहुल गांधी भी शामिल होंगे। एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने एक स्टेटमेंट जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि 1977 के लोकसभा चुनाव में भी प्रधानमंत्री का चेहरा पहले सामने नहीं आया था, ना ही उसका कोई जिक्र हुआ था, बाद में पता चला था। इनका स्टेटमेंट ऐसे समय में आया है जब 2024 के चुनाव में विपक्षी दलों, 28 विपक्षी दलों इंडिया गठबंधन ने अभी तक अपने प्रधानमंत्री का चेहरा सामने नहीं बताया है। पाकिस्तान में 8 फरवरी से आम चुनाव होने वाले हैं।
अब ऐसे में वहाँ के जितने भी सियासी दल हैं, उन सबने अपने उम्मीदवारों के नाम घोषित कर दिए हैं। अभी वहाँ पे दो खबरें खबरें बहुत चर्चे में हैं। पहला कि हाफिज सईद के बेटे तलहा सईद चुनाव लड़ने जा रहे हैं और दूसरी ओर पहली बार की हिंदू महिला जिसका नाम सवीरा प्रकाश है, वह बुनेर से चुनाव लड़ने जा रही है। ये डॉन रिपोर्ट की खबर है, जो कि वहाँ का बहुत ही प्रसिद्ध अखबार है। अरब सागर में भारत आ रहे जहाज़ों पर ड्रोन हमले हो रहे हैं, जिसके बाद भारत ने बड़ी सख्ती दिखाई है। राजनाथ सिंह, जो कि रक्षा मंत्री है, उन्होंने कहा, जो भी इन हमलों को अंजाम दे रहा है, हम उन्हें समुद्र की गहराई तक ढूंढेंगे और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे।